हेलो क्लास थर्ड बच्चों, जैसा कि आप लोग अवेयर हो कि आपके जो फाइनल एग्ज़ाम्स हैं, वो बस स्टार्ट होने ही वाले हैं और अब आप लोग अपने एग्ज़ाम्स की तैयारी में बहुत अच्छे से जुट जाइए। ठीक है बच्चों, आपको सोलहवें असाइनमेंट से बत्तीसवें असाइनमेंट तक जितना भी पढ़ाया गया है, प्लस जो आपके सिलेबस में चैप्टर्स हैं, उनको आप तैयार करना शुरू कर दीजिए। चैप्टर्स को, अपने पार्ट को बार बार पढ़िए और समझने की कोशिश कीजिए, जिसमें आ, कुछ शब्दों के अर्थ भी दिए हैं, आप उनको भी पढ़िए और समझने की कोशिश कीजिए। एक चीज़ और बच्चों, यदि आप चैप्टर को बहुत अच्छे से पढ़कर समझ गए हैं तो आप उस पाठ से संबंधित किसी भी प्रश्न का उत्तर आराम से दे सकते हैं। तो आज हम उसी क्रम में जो आपकी HINDI साहित्य की पुस्तक है उसका पाठ बारह जो शरारती बंदर है उसकी पुनरावृत्ति करेंगे। ठीक है, पाठ बारह शरारती बंदर। तो अब आप लोग अपनी HINDI साहित्य की पुस्तक का पेज नंबर बहत्तर निकालिए। मैं पाठ को संक्षेप में समझाऊंगी और इसके बीच बीच में से हम खुद ही प्रश्न बना करके उसका उत्तर देने की कोशिश करेंगे और इसी पाठ से संबंधित मैं आपको गृह कार्य दूंगी। आप लोग पहले चैप्टर को अच्छे से पढ़िए, वीडियो को ध्यान से देखिए और एक बारी में यदि पाठ समझ में नहीं आता तो दूसरी बार फिर पढ़िए, तीसरी बार पढ़िए और उसके बाद दिए गए प्रश्नों का उत्तर देने का प्रयास करें। ठीक है, तो आपके एग्ज़ाम्स के लिए ऑल द बेस्ट. बहुत अच्छे से आप लोग अपनी तैयारी कीजिए और अच्छे मार्क्स स्कोर कीजिए। ठीक है बच्चों, तो जो ये पाठ है ये एक ऐसे बंदर के बारे में है जो दिन भर इधर उधर जंगल में भटकता रहता था और और जीव जंतुओं की तरह उसने अपने लिए एक भी ठिकाना नहीं बनाया था। तो बरसात का मौसम था, बारिश होती है और सब लोग जिन्होंने अपने अपने ठिकाने बनाए थे वे अपने ठिकाने में आश्रय लेते हैं, लेकिन उस बंदर के पास कोई भी सिर छुपाने की जगह नहीं होने की वजह से वह बारिश में भीगता है और उसको भीगते देख एक चिड़िया जिसका कि घोंसला था वहाँ पर, तो वो उसको बोलती है कि यदि तुमने एक छप्पर डाल लिया होता तो आज तुम तुम्हें ये भीगने की नौबत नहीं आती। और वो उसे समझाती है। तो उन दोनों के बीच में वो किस तरह उसको समझाती है ये हम इस पाठ में पढ़ेंगे। ठीक है बच्चों, जंगल में नदी के किनारे बबूल का एक पेड़ था। उसमें लगे पीले फूल महक रहे थे। महकना मतलब खुशबू देना। आसमान में चारों ओर बादल छाए हुए थे। ठंडी ठंडी हवा चल रही थी। मौसम बड़ा सुहावना था। तो एक जंगल होता है, वहाँ पर एक नदी होती है और उसके किनारे एक बबूल का पेड़ था, जिस पर कि पीले पीले फूल अपनी खुशबू बिखेर रहे थे और मौसम बहुत सुहावना था। चारों तरफ़ आसमान में बादल थे और बारिश आने से पहले जिस तरह ठंडी ठंडी हवा चलती है, वैसा ही वहाँ मौसम था। बबूल की एक पतली डाल नदी में लटकी हुई थी। डाल मतलब टहनी। इसी डाल पर बिल्कुल आखिर में चिड़िया का एक घोंसला था। इसी घोंसले पर चिड़िया और उसके बच्चे झूल रहे थे और मौसम का आनंद ले रहे थे। बबूल के पास ही जामुन का पेड़ था, जो हवा के झोंकों में झूम रहा था। बादल घिर आए और देखते ही देखते बिजली भी चमकने लगी। बादल गरजने लगे और मोर मोरनियों का मोहक नृत्य नृत्य मतलब नाच शुरू हो गया और उनके पीका पीका के स्वर से सारा जंगल गूंज उठा। टिटहरियाँ भी आकाश में आवाज़ करती हुई उड़ने लगी। बड़ी बड़ी बूंदें भी गिरने लगी और थोड़ी देर में मूसलाधार बारिश होने लगी। मूसलाधार बारिश का अर्थ होता है बहुत तेज या बहुत जोरों की वर्षा। इसी बीच एक बंदर जामुन के पेड़ पर आकर बैठ गया। उसने पेड़ के पत्तों में छिपकर बचने की बहुत कोशिश की, लेकिन बच नहीं सका। क्यों नहीं बच सका? क्योंकि एक तो उसने अपने लिए कोई घर नहीं बनाया था और दूसरा मूसलाधार बारिश हो रही थी या बारिश बहुत बहुत तेज़ होने की वजह से और उसके पास सिर छिपाने के लिए कोई जगह न होने की वजह से बंदर बारिश में भीग गया। पेड़ पर बैठा बैठा बंदर भीगता रहा। बंदर सोच रहा था कि जल्दी से जल्दी वर्षा रुक जाए। तो बंदर क्या सोच रहा था? बंदर यह सोच रहा था कि जल्दी से जल्दी ये जो बारिश है, ये वर्षा है, ये रुक जाए। लेकिन इसके विपरीत हुआ। विपरीत का अर्थ होता है उल्टा। उल्टा क्या हुआ कि ओले गिरने शुरू हो गए। अब ओले किसे कहते हैं? बर्फ़ के छोटे छोटे गोले जो आपने बरसात में देखे होंगे ना, उसको हम ओले कहते हैं। हवा और तेज चलने लगी, सर्दी बढ़ गई, बंदर ठंड से कांपने लगा और ज़ोर ज़ोर से किकियाने लगा। जंगल का वातावरण भयानक हो गया। बंदर की इस हालत को देखकर चिड़िया से रहा न गया और बोली, पाकर मनुष्य जैसी काया, ढूंढत घूमो छाया, चार महीने वर्षा आवे, घर न एक बनाया। तो बच्चों, अभी तक हमने पढ़ा कि एक बंदर था और वह एक जामुन के पेड़ पर बैठा था और उस जंगल में एक बबूल का पेड़ था जहाँ पर एक चिड़िया का घोंसला था और बहुत अच्छा मौसम था। चिड़िया के बच्चे और चिड़िया जब हवा चल रही थी तो उनकी जो जिस टहनी में घोंसला था वह हिल रही थी और बच्चे झूला, झूले का आनंद ले रहे थे। तो अचानक क्या होता है, बारिश का बारिश होने की जैसे मौसम हो जाता है, वातावरण हो जाता है, आसमान में चारों तरफ़ बादल छा जाते हैं ठंडी ठंडी हवा चलती, चलने लगती है और थोड़ी ही देर में मूसलाधार बारिश शुरू शुरू हो जाती है। तब क्या होता है, इसी बीच जो बंदर था वो जामुन के पेड़ पर आकर बैठ जाता है और वो उसके पत्तों में छुपने की बहुत कोशिश करता है, लेकिन वो नहीं बचने से भीग पाता और वो भीगता रहता है और वो ये सोचता है कि काश ये बारिश जल्दी से जल्दी रुक जाए। लेकिन होता क्या है, इसके विपरीत, इसके उल्टा होता है, जो बंदर ने सोचा था उसके उल्टा ही होता है, उल्टे ओले गिरने शुरू हो जाते हैं, ठीक है। और हवा और तेज़ चलने लगती है, जिसकी वजह से ठंड बढ़ जाती है और बंदर ठंड से कांपने लगता है और कराहने लगता है और जंगल का जो वातावरण है वो बहुत ही भयानक हो जाता है। तो बंदर की इस हालत को देखकर चिड़िया उससे बोलती है कि मनुष्य जैसी शरीर पाकर भी तुम दिन भर इधर से उधर भटकते रहे और तुम्हें पता है कि चार महीने जो बरसात होती है उस बरसात के लिए तुमने अपने लिए एक ठौर ठिकाना भी नहीं बनाया है, ठीक है? बंदर ने चिड़िया पर तिरछी नज़र डाली, लेकिन चिड़िया पर कोई असर नहीं पड़ा। असर का मतलब प्रभाव। चिड़िया ने सोचा कि बंदर मेरा क्या बिगाड़ लेगा। घोंसला इतनी पतली टहनी पर है कि उसका मुझ तक पहुँचना असंभव है। अब चिड़िया ने जब उसको समझाया, उसको सीख दी तो बंदर को बिल्कुल भी ये बात अच्छी नहीं लगी और उसने उसको तिरछी नज़र डाल करके देखा, लेकिन चिड़िया पर कोई भी असर नहीं हुआ क्योंकि चिड़िया ने ये सोचा कि ये बंदर मेरा क्या बिगाड़ेगा, जो मेरा घोंसला है वो तो एक पतली सी टहनी पर है जहाँ पर ये तो कभी पहुँच ही नहीं सकता, तो ये मैं मुझ तक पहुँचना असंभव है। चिड़िया ने बंदर को फिर समझाया, हम तो छोटे जीव हैं। चिड़िया ने क्या कहा कि हम तो छोटे जीव हैं, फिर भी घोंसला बनाकर रहते हैं, तुम तो मनुष्य के पूर्वज हो। मनुष्य के पूर्वज कौन थे? बंदर। तुम्हारे वंशज जब घर बनाकर रहते हैं तो तुम्हें भी कुछ न कुछ बनाकर ही रहना चाहिए, कहीं छप्पर ही डाल लेते। छप्पर मतलब कहीं पर जैसे लग, आपने देखा होगा गाँव में होती है ना, फूस और लकड़ी से बनाया जो घर होता है उसको बोलते हैं छप्पर। तो इतना क्या कहना था कि चिड़िया की बात सुनकर बंदर बुरी तरह से चिढ़ गया और उसने आव देखा न ताव, छलांग मारकर बबूल के पेड़ पर आ गया और अपने आप को बचाते हुए उसने उस पतली टहनी को ज़ोर ज़ोर से हिलाना शुरू कर दिया और जिस पर चिड़िया का घोंसला था, इससे क्या हुआ कि घोंसला उल्टा सीधा होने लगा और यह देख कर के चिड़िया और उसके बच्चे उड़कर जामुन के पेड़ पर बैठ गए। बंदर ने क्या करा, बंदर ने जो टहनी थी उसको तोड़कर ऊपर खींच लिया और जैसे ही घोंसला बंदर के हाथ में आया उसने उस घोंसले को नोच नोच करके तोड़ दिया और टहनी सहित घोंसले को नीचे नदी में फेंक दिया।
नदी में वर्षा का पानी बहुत तेज़ी के साथ बह रहा था। घोंसला और टहनी उसी में बहते चले गए। चिड़िया और उसके बच्चे पानी में भीगते रहे। वह मन ही मन सोच रही थी कि अब मैं कभी इस बंदर के मुँह नहीं लगूँगी। सामने एक टीले पर बैठा सज्जन यह सब नाटक देख रहा था। उसने चिड़िया पर तरस, उसे चिड़िया पर तरस आने लगा और उसके मुँह से अचानक निकल गया कि सीख तो को दीजिए, जाको सीख सुहाए। सीख न दीजिए बांदरे, चिड़िया का घर भी जाए। कहने का अर्थ है कि सीख ऐसे इंसान को देनी चाहिए जो उस सीख से सबक ले, उस सीख को अपने जीवन में उतारे, ना कि जिस तरह चिड़िया ने बंदर को सीख देकर, बंदर को समझाकर अपना ही नुकसान कर लिया। ठीक है बच्चों तो आप लोग ये चैप्टर बहुत ध्यान से पढ़िएगा। और अब हम इसके जो आ, कुछ शब्दार्थ हैं और जो कुछ क्वेश्चंस हैं वो हम यहीं पे डिस्कस करते हैं। तो जैसे शब्दार्थ देखिए, पहला है डाल। डाल का अर्थ होता है शाखा या टहनी। ढूंढत, ढूंढत मतलब खोजना। मूसलाधार यानी कि बहुत ज़ोर की बारिश। और वंशज, वंशज का अर्थ होता है बाप दादा जिसका जन्म कुल में हुआ हो। काया, काया का अर्थ होता है शरीर। नृत्य, नृत्य का अर्थ होता है नाच। और छप्पर का अर्थ होता है छाया। असर का अर्थ है प्रभाव। और ओले का अर्थ होता है बर्फ के गोले। ठीक है, तो अब यहाँ पर जो ये मौखिक और लिखित और ये जो दिया है सही उत्तर चुनिए, हम इसको देखते हैं अभी। जंगल के किनारे किसका पेड़ था? जंगल के किनारे एक बबूल का पेड़ था। चिड़िया का घोंसला किस पेड़ पर था? चिड़िया का घोंसला बबूल के पेड़ पर था। दूसरे पेड़ पर कौन आकर बैठ गया? तो कौन आकर बैठ गया था? दूसरे पेड़ पर एक बंदर आकर के बैठ गया। और दूसरा पेड़ किसका पेड़ था? एक जामुन का पेड़ था। चौथा क्वेश्चन, बंदर भीगने से क्यों नहीं बच पाया? हम इसके उत्तर दो तरीकों से दे सकते हैं। एक तो अपने लिए कोई घर या ठिकाना न बनाने के कारण और वर्षा बहुत तेज होने के कारण बंदर भीगने से नहीं बच पाया। ठीक है बच्चों, या हम ये बोल सकते हैं कि मूसलाधार बारिश हो रही थी और बंदर के पास सर छिपाने को जगह नहीं थी, इसलिए बंदर भीगने से नहीं बच पाया। अब हम लिखित वाला जो है ये ये वाले क्वेश्चंस डिस्कस करेंगे, ठीक है? जिसमें पहला प्रश्न है, बंदर क्या सोच रहा था? बंदर यह सोच रहा था कि जल्दी से जल्दी ये वर्षा रुक जाए। बंदर की हालत देखकर चिड़िया ने क्या कहा? बंदर की हालत देखकर चिड़िया ने कहा कि आ, हम तो छोटे जीव हैं, हम फिर भी घोंसला बनाकर रहते हैं, तुम तो मनुष्य के पूर्वज हो, अपने वंशज की तरह कहीं पर छप्पर ही डाल लेते। ठीक है बच्चों। बंदर ने चिड़िया के घोंसले को किस प्रकार बर्बाद किया? बंदर ने क्या करा, सबसे पहले छलांग मारकर वह बबूल के पेड़ पर आ गया और उसने टहनी को ज़ोर ज़ोर से हिलाना शुरू कर दिया। कौन सी टहनी? जिस पर चिड़िया का घोंसला था। और बंदर के टहनी को ज़ोर ज़ोर से हिलाने पर जो घोंसला था वो ऊपर नीचे उल्टा सीधा होने लगा। यह देख करके चिड़िया और उसके बच्चे जामुन के पेड़ पर उड़ करके बैठ गए। बंदर ने क्या करा, टहनी तोड़ी और ऊपर खींच ली। अब टहनी तोड़ी तो घोंसला भी उसके हाथ में आ गया, तो उसने उस घोंसले को टुकड़े टुकड़े करके नोच नोच के नीचे नदी में फेंक दिया। ठीक है बच्चों, इस कहानी से आपको क्या शिक्षा मिलती है? इस कहानी से हमें यह सीख मिलती है कि हमें अपने विचार या अपनी जो राय या जो हम किसी को समझा रहे हैं सीख, वह ऐसे व्यक्ति को देना चाहिए जो उसको आत्मसात करे, जो उसकी, उसके महत्व को समझे, ना कि बंदर ने जिस तरह चिड़िया का नुकसान किया और बंदर की तरह यदि कोई व्यक्ति है उसको सीख बिल्कुल भी नहीं देनी चाहिए जिसको सीख देकर के हम अपना नुकसान कर बैठें। ठीक है बच्चों, अब सही के सामने सही और गलत के सामने गलत के निशान लगाइए। तो पहला है, बंदर बारिश में भीग रहा था। ये सही बात है, बंदर बारिश में भीग रहा था, तो यहाँ पर आप सही का निशान लगाइए। दूसरा है, चिड़िया अपने घोंसले में थी। ये भी ट्रू है, सही है, तो चिड़िया अपने घोंसले में थी, तो इस वाक्य के आगे भी आप सही का निशान लगाइए। चिड़िया दुष्ट स्वभाव की थी। कैसी थी चिड़िया? दुष्ट स्वभाव की थी। ये गलत है, तो इस वाक्य के आगे आप गलत का चिन्ह लगाइए। पांचवा है, बंदर जंगल में घूम रहा था। ये बिल्कुल सही है, तो इसके आगे हम सही का चिन्ह लगाएँगे। तो बच्चों, आप लोग इस पाठ को बहुत ध्यान से पढ़िएगा और अपना जो घर कार्य है वो समय पर करके भेजिएगा।